हाँ जी, गुड इवनिंग। अब फाइनली जो बात है वो है टेस्ट की। एक फुल टेस्ट लेना था जो ले चुका हूँ, और एक फुल टेस्ट लेना था पर मेरे ही बच्चों के, मेरे ही स्टूडेंट के, जिन्होंने, जो मेरे रजिस्टर्ड स्टूडेंट है, उनका मेरे पास बहुत सारे मैसेज और कॉल आया कि सर थोड़ा सा लेट कर दीजिए, थोड़ा सा लेट कर, वो इतना लेट हो गया। बट फाइनली टेस्ट होगा, फुल टेस्ट, अच्छा पेपर आएगा। आ, आप देना है दीजिए, आपकी मर्जी है। फुल टेस्ट होगा संडे को। टाइमिंग रहेगी वही दो बजे से पाँच बजे तक, दो से पाँच AFM का फुल टेस्ट। ये जो आने वाला संडे है ना, मतलब सर कल की बारह तारीख है तो तेरह तारीख को, थर्टीन को होगा मेरे ख्याल से, थर्टीन ही, ठीक है, देख लेना। संडे को फुल टेस्ट होगा। और कैसे क्या पेपर सबमिट करना आपको पता है। जो मेरे जो यूट्यूब स्टूडेंट है, ऐसा नहीं है कि उनके पेपर चेक होकर नहीं मिलते हैं, बट उनके पास टाइम उसी दिन का रहेगा। इट मीन संडे को आप चाहो तो, संडे को पेपर कब मिलेगा सर? आपको डेढ़ बजे पेपर मिल जाएगा, वन थर्टी, डेढ़ बजे दो, सेम टाइम, उसी टाइमिंग पे दो से पाँच, जिस टाइमिंग पे जनरली आपके पेपर होने वाले हैं। और ये कहानी मैं बिल्कुल नहीं सुनने वाला हूँ, प्लीज़ मुझे मैसेज मत करना कि हमारी तैयारी नहीं हुई है। मैं मान के चल रहा हूँ कि अब, अब तो हो चुकी है आपकी तैयारी। दो से पाँच पेपर रहेगा, डेढ़ बजे मैं पेपर दोपहर में अपलोड कर दूंगा, पाँच बजे तक दे देना सर। टाइम क्या रहेगा? टाइम है कि रात में बारह बजे तक आप दे सकते हो। किस नंबर पे आपको डालना है ये आपको पता है। पेपर कैसे मिलेंगे? टेलीग्राम में, टेलीग्राम का लिंक मैं आपको चाहो तो शेयर कर दूंगा इसके डिस्क्रिप्शन। जो मेरा रजिस्टर्ड स्टूडेंट है वो सबमिट कर सकते हैं, पंद्रह अक्टूबर तक सबमिट कर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जो रजिस्टर्ड है, जो यूट्यूब स्टूडेंट है, वो उसी दिन आपको सबमिट करना पड़ेगा, क्योंकि मैं चेक नहीं कर, ठीक है। ये अनाउंसमेंट करना था, बहुत दिनों से सोच रहा था, पर आप ही का इतना ज़्यादा मैसेज आता है ना कि यार लेट हो गया सर, अभी तो यार एक चैप्टर बाकी है, दो चैप्टर बाकी है, ऐसा कब तक चलेगा यार। बस बंद करो, कल सैटरडे स्टार्ट करो, या आज से स्टार्ट करो, आज तो फ्राइडे है ना यार, डेढ़ दिन के तो टाइम आपको मिलना है, चलो स्टार्ट कर दे। थैंक यू सो मच, मिलते हैं test paper, test paper Telegram channel पे आएगा जो मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर देता हूँ।